दोस्तों, RAJASTHAN HIGH COURT LDC में इंग्लिश के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट के कमेंट्स क्या रहते हैं, सर इंग्लिश समझ में नहीं आती, इंग्लिश कैसे कवर करें, इंग्लिश पढ़ते हैं उसके बाद में वापस भूल जाते हैं, एग्ज़ाम में तो इंग्लिश में बिल्कुल नंबर नहीं आते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये सही होगा या ये नहीं होगा। तो राजस्थान में ज़्यादातर देखने को आया है कि इंग्लिश में ही स्टूडेंट के ज़्यादातर समस्या आ रही है कि इंग्लिश कैसे कवर करें। तो आज आपके RAJASTHAN HIGH COURT LDC में इंग्लिश के बारे में हम बात करके चलेंगे। आप इंग्लिश को किस तरह से करो, कैसे करो कि आपके इंग्लिश में भी बहुत अच्छे नंबर आए, इंग्लिश भी आप अच्छे से कवर कर पाओ, और जिस तरह से आपका जीके चले, हिंदी चले, उसी तरह साथ साथ आप इंग्लिश भी कवर कर लो। क्योंकि होता क्या है कि स्टूडेंट हिंदी को दो तीन घंटे दे देगा, जीके को दे देगा, इंग्लिश से थोड़ी सी भी पढ़ेगा, नींद आएगी, पढ़ने में अच्छा नहीं लगेगा, स्किप कर देगा, इंग्लिश कम पढ़ लूँगा, इंग्लिश में कम नंबर ले आऊँगा, उधर ज़्यादा नंबर ले आऊँगा। जबकि ऐसा नहीं होता है। जहाँ आपके सिलेबस में हिंदी इंग्लिश जीके ही है, वहाँ आप इंग्लिश छोड़ नहीं सकते हो। इंग्लिश में भी नंबर तो आपको अच्छे लाने ही पड़ेंगे। देखो, जिसको सिलेक्शन लेना है उसको नंबर तो अच्छे लाने ही पड़ेंगे और सभी में अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे। यहाँ आप स्किप कुछ नहीं कर सकते हो। तो इंग्लिश में आपको क्या करना है, क्या आपका मैनेजमेंट होना चाहिए, किस तरह से आपको डेली रूटीन बनाना है कि इस तरह से मुझे इंग्लिश पढ़नी है, उसके बारे में हम बात करके चलेंगे। आपके इंग्लिश का सिलेबस क्या है, ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये आपको LDC, HIGH COURT LDC में जो आपके इंग्लिश है उसका सिलेबस है। इस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। गलती क्या कर देते हैं स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे दे रखा है इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेज, तो सबसे पहले हम इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेज कर लेते हैं। इस तरह से इंग्लिश नहीं पढ़ी जाएगी, इस तरह से आपकी कवर नहीं होगी। तरीका आपको पता होना चाहिए कि मुझे किस तरह से कवर करना है, किस तरह से मैं इंग्लिश लेकर बैठूँ कि मेरी इंग्लिश अच्छी कवर हो जाए। वो तरीका आप सीख गए, इंग्लिश में भी आपके अच्छे नंबर आएंगे। अब हम यही बात करके चलेंगे कि आपको डेली इंग्लिश का क्या रूटीन बनाना है, किस तरह से पढ़ना है, क्या-क्या आपको लेकर चलना है, उसके बारे में बात करके चलेंगे। सबसे पहले हम आपके बात करेंगे इंग्लिश में आपको डेली क्या लेकर चलना है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आप सबसे पहले जो स्टार्ट करने वाले हो वो टेंसेज स्टार्ट करने वाले हो। सबसे पहले आप टेंस करके चलोगे। इंग्लिश में सबसे पहले आपको टेंस लेकर चलने हैं। स्टूडेंट पूछते हैं बुक्स कौन सी लें, कौन सी बुक में करें। बुक्स की हम बात करें, आप लूसेंट ले सकते हो, अरिहंत ले सकते हो, ये बुक ले सकते हो, ऑथेंटिक बुक ले सकते हो। साथ साथ मैं आपको नोट्स बताऊं, जब आप DENIL CLASSES की ऐप में जाओगे वहां आप कोर्स देखोगे, वहां इंग्लिश का आपको नोट्स भी मिलेंगे, वहां से आप देख सकते हो। अब टेंस में आपको क्या करना है, बेसिक बहुत अच्छे कर लेने हैं आपको। बेसिक का मतलब होता है I play cricket, he plays cricket. अब ये ही प्लेज क्यों आया, इन चीज़ों को आपको अच्छे से पकड़ना है। I don't play cricket, he doesn't play cricket. अब ही डजेंट क्यों आया, इस पे आपको गौर करना है, इन चीज़ों को आपको सीखना है।
I have a car, he has a car, I have a car, he has a car, she has a car. इन चीज़ों को अगर आप इंग्लिश में सीखोगे, टेंस में सीखोगे, इंग्लिश आपकी परफेक्ट होगी। आप एरर को, गलतियों को आसानी से पकड़ लोगे, क्योंकि जहाँ बेसिक चीज़ें आपने सीख ली वहाँ बहुत आगे तक आप जाओगे, अच्छे से कवर करोगे। अब आपको केवल टेंस ही नहीं करने हैं, आपका डेली रूटीन क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। आप सबसे पहले टेंस लोगे, टेंस के साथ साथ आपको करना ये है, पांच आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स लेने हैं, पांच आपको वन वर्ड लेने हैं, पांच आपको ईडियम फ्रेजेस लेनी है। उसी दिन टेंस करने हैं, उसी दिन पाँच पाँच आपको ये सब करना है और ये डेली रूटीन आपका होना चाहिए। जैसे आपने टेंस पढ़े, टेंस आपको चलने देना है सात आठ दिन, जितना भी आपको टाइम लगे आराम से अच्छे से पढ़ना है। जितना ज़्यादा टेंस में टाइम दोगे उतनी अच्छी इंग्लिश इंप्रूव भी आपकी होगी। रटना नहीं है, चीज़ों को समझ के चलना है। समझोगे इंग्लिश को आपके हिंदी जैसे इंग्लिश हो जाएगी। आप रूल्स हैं इनको समझ के चलना, रटना नहीं है आपको। समझोगे अच्छी चलेगी। One of my friends is playing cricket, one of my friends क्यों आया? वन ऑफ के बाद नाउन प्लूरल वर्ब सिंगुलर, इसलिए one of my friends is playing cricket. इन चीज़ों को समझना है आपको, समझोगे बहुत अच्छा इंग्लिश में आप कर पाओगे। तो डेली रूटीन क्या रखना है, जब आपके टेंसेज चलेंगे जितना भी आपको टाइम लगेगा आपके अकॉर्डिंग पाँच दिन भी लगे, दस दिन लगे, पंद्रह दिन लगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेंस अच्छे से करने हैं। और रेगुलर आपको जैसे वन वर्ड रखने हैं, सिनोनिम एंटोनिम रखने हैं, ईडियम फ्रेजेस डेली के डेली के पाँच पाँच ये आपको रख कर चलनी है। इससे क्या होगा, डेली आप करोगे पाँच पाँच पाँच, डेली पाँच पाँच होती जाएंगे, एग्जाम तक काफ़ी हद तक आपके ये सारा सब कुछ कवर हो जाएगा। साथ साथ ईडियम फ्रेजेज भी हो जाएंगी, वन वर्ड भी हो जाएगा, सिनोनिम एंटोनिम्स भी हो जाएगा, और भी मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आपको करना है। अगर आप चाहते हो कि डेली के पाँच पाँच वन वर्ड, ईडियम फ्रेजेज हो गए, कंफ्यूजेबल वर्ड हो गए, ये सारा सब कुछ मैं आपको करवा के चलूँ, डेली डेली पाँच पाँच करवा के चलूँ, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि हाँ सर आप ये करवाएं। अगर आपके कमेंट अच्छे खासे कमेंट आते हैं तो मैं बिल्कुल आपको डेली करवा के चलूँगा, जल्द ही आपके लिए शुरू कर दूंगा। डेली का हम टारगेट बनाएंगे, पाँच पाँच लेके चलेंगे। आपने पिछले एग्जाम में भी देखा होगा जो मैंने वन वर्ड करवाए थे, ईडियम फ्रेजेज करवाए थे, जो आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स करवाए थे, काफ़ी क्वेश्चंस वहाँ से मिले थे। तो इस तरह से अभी हम कवर करके चलेंगे एग्जाम तक, तो काफ़ी हद तक काफ़ी सारा हम कवर कर लेंगे। अगर आप चाहते हो करवाऊँ तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर करना। जब आपके टेंसेज कवर हो जाएं उसके बाद में आपको लेना है active voice, passive voice, active passive आप उसके बाद में करके चलना है। टेंसेज कवर हो गए, एक्टिव पैसिव करना है। डेली का टारगेट, टेंसेज आपके कवर हो रहे हैं, साथ साथ आपके जो मैंने बताया पाँच पाँच कवर हो रहे हैं। अगले दिन उनको वापस भी रिपीट करना है, ये नहीं है कि अगले दिन उनको भूल जाओ, उनको साथ साथ वापस रिवीजन करते रहना है।
टेंसेज कवर होने के बाद में एक्टिव पैसिव देखेंगे हम साथ साथ, और एक्टिव पैसिव के साथ साथ ही वापस आपको वही करना है, सिनोनिम्स एंटोनिम पाँच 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 हम ईडियम फ्रेजेस देखेंगे, पाँच ही हम वन वर्ड देखेंगे, ये रूटीन चलना है। जब आपके एक्टिव पैसिव अच्छे से कवर हो जाएं, उसके बाद में आपको जो अगला टॉपिक लेना है वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट का लेना है। देखो ये चीज़ें सीक्वेंस से चलेंगी तभी आप अच्छा समझ पाओगे। जब आप टेंस अच्छे से समझ लोगे तब आप एक्टिव पैसिव बहुत अच्छे से समझ पाओगे, फिर डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपके अच्छे से समझ में आएंगे। तो उसके बाद में आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन करके चलना है। इसके साथ साथ आपको जो आप कर रहे हो उसमें कन्फ्यूजेबल वर्ड्स भी जोड़ देना है। जब आप synonyms antonyms one word idiom phrases करोगे तो वन वर्ड और ईडियम फ्रेजेज आपके काफ़ी हद तक कवर हो जाएंगी। अब उसके साथ साथ आपको कन्फ्यूजेबल वर्ड्स भी जोड़ देना है, वो भी आपको डेली लेकर चलना है। कन्फ्यूजेबल वर्ड्स आप डेली के तीन चार भी लेते हो तो इनफ है, इतना आप कर सकते हो, ये आपको करके चलना है। उसके बाद में आपको लेना है आर्टिकल्स, ये कवर हो जाए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो जाए। आर्टिकल्स लोगे आप, डिटर्मिनर्स लोगे, प्रीपोजिशंस लोगे। आपने देखा होगा प्रीपोजिशन के भी सवाल आपके एग्जाम में काफ़ी आते हैं। ये चीज़ें उसके बाद में आपको लेकर चलनी है। इन चीज़ों में आपको रूल्स ध्यान रखने हैं। इंस्पाइट के साथ ऑफ आता है लेकिन डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता है। इंस्पाइट के साथ ऑफ आता है, डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता है। अबाइड बाई रूल्स होता है, अबाइड बाई रूल्स होता है। ये रूल्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं इंग्लिश में, जिनको आपको ध्यान रखना है। अबाइड के साथ हम बाई का यूज करते हैं। ये चीज़ें ध्यान रखोगे काफ़ी हद तक आपकी इंग्लिश काफ़ी बेटर हो जाएगी। You should abstain from smoking, you should refrain from, इनके साथ फ्रॉम आता है। I am looking forward to meeting you, to के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। जीरंड कहाँ यूज होता है, I N G कहाँ कहाँ यूज होता है। I am looking forward to meeting you, ये रूल्स हैं जो आप प्रीपोजिशन में सीखोगे और एग्जाम में काफ़ी आपके बनते भी हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में आर्टिकल्स ले लिए, डिटर्मिनर्स ले लिए, प्रीपोजिशन आपको लेकर चलना है। जब आपके ये भी कवर हो जाए उसके बाद में correction of sentences including subject verb agreement, ये जब सारी चीज़ें आप सीखोगे तब ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहाँ क्या यूज़ करना है, क्या नहीं आएगा, कौन सा इन्होंने गलत यूज़ कर दिया, वो बाद में आप अच्छे से सीख लोगे। जैसे आपके डिग्री हो गई, एडजेक्टिव हो गए, कनेक्शंस वर्ड्स रॉन्गली यूज, ये सारा उसके बाद में आप अच्छे से कर लोगे। ये आपके कवर हो जाए उसके बाद में ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेज आप कर लोगे, इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेज आप कर लोगे। उसके बाद में आप ये सारी चीज़ें करने लग जाओगे, इंग्लिश के बेसिक आपके बहुत अच्छे हो जाएंगे। जिसकी नींव अच्छी होती है वो मकान लंबा टिकता है। नींव आपकी अच्छी हो गई, आपका जो इंग्लिश का मकान है काफ़ी अच्छा टिकेगा। और इंग्लिश आप रटोगे नहीं, समझ के चलोगे। देखो रटने की चीज़ें क्या हैं, सिनोनिम्स एंटोनिम्स वन वर्ड हो गए, कंफ्यूजेबल वर्ड हो गए, ईडियम फ्रेजेज हो गए, ये आपको रटने हैं। टेंसेज वगैरह तो समझने पड़ेंगे आपको, समझोगे तो ही आपके एग्जाम में अच्छे खासे नंबर आएंगे।
इस तरह से आप सीक्वेंस में ये सारा सब कुछ करके चलोगे, दी बेस्ट आपकी इंग्लिश होगी। देखो बेसिक पे अच्छा खासा आपको ध्यान देना है। और मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बताया है, आप बोलोगे, आप कमेंट करोगे तो डेली डेली के पाँच पाँच वन वर्ड सिनोनिम्स एंटोनिम्स मैं आपको करवा के चलूँगा। डेली हम करके चलेंगे, एग्जाम तक काफ़ी हद तक हम कवर कर लेंगे। बाकी आपकी अदर क्लासेस हो गई, टेंसेज हो गई, डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्टिव पैसिव, ये सारा सब कुछ भी मैं आपको करवा के चलूँगा, जो आपको DENIL CLASSES की ऐप पर सारा सब कुछ अवेलेबल होगा। कंप्लीट कोर्स आपको मिलेगा। अभी वहाँ नोट्स अवेलेबल हैं इंग्लिश के, जल्द ही आपके यहाँ पे सारी इंग्लिश की क्लासेज भी मिलेंगी। और आपको पता है राखी के ऊपर अभी ऑफर भी चल रहा है, तो 400-500 रुपये का कोर्स है, केवल 199 में आपको मिल रहा है। RAJASTHAN HIGH COURT LDC का कंप्लीट कोर्स आप DENIL CLASSES की ऐप पर जाके देखें। राखी 199 ऑफर कोड लगाएं, राखी अवसर पर केवल 199 में आपको मिल जाएगा। कंप्लीट कोर्स आपको मिलेगा, जहां आपकी सारा सब कुछ सिलेबस के अकॉर्डिंग सारा सब कुछ तैयार किया जाएगा, तो वहां पे आप कर सकते हैं। ये जो मैंने आपको बताई है ये आप बताएं, मैं यूट्यूब पे आपको ये सारी चीज़ें वन वर्ड हो गया, सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो गए, ईडियम फ्रेजेज हो गई, डेली डेली आपको मैं याद करवाते चलूँगा। तो आप अधिक से अधिक कमेंट करोगे ज़रूर करवाऊँगा। और वीडियो को आप जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करा करो। देखो जितना वीडियो आप शेयर करोगे उतने ही मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। आपको वो सारी चीज़ें बता के चलूँगा जो आपको सिलेक्शन दिलवाएंगी, जो आपकी एग्ज़ाम में सीट पक्की कर देंगी। तो आपको जितना हो सके कमेंट ज़रूर करना है। जो मैंने तरीका बता दिया इंग्लिश का, उस तरह से पढ़ के चलोगे, इंग्लिश आपकी दी बेस्ट होगी, इंग्लिश में आप कहीं नहीं अटकोगे। तो दोस्तों वीडियो को आपको जितना हो सके शेयर करना है, लाइक करना है। अगर आप DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पर नए हो तो जब सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, उसी से आपको न्यू अपडेट मिलती रहती हैं। और DENIL CLASSES का टेलीग्राम चैनल भी ज़रूर ज्वाइन करके रखें, वहाँ भी मैं आपको न्यू अपडेट देता रहता हूँ। इसी तरह के और भी वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। अब आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर, किसके ऊपर वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करें, उसी के ऊपर मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। धन्यवाद।